यूपी और पंजाब चुनावों से पहले एक नई राजनीतिक पार्टी जनहित पार्टी का गठन किया गया है। जनहित पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय त्यागी और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री और राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता विनोद त्यागी ने मंगलवार 21 दिसंबर को प्रेस क्लब ऑफ इंडिया नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नई पार्टी के गठन पर मीडिया कर्मियों को संबोधित किया।
जनहित पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय त्यागी ने कहा, केंद्र सरकार और दिल्ली राज्य जन विरोधी नीतियों पर चल रहे हैं। सरकार द्वारा जनता को महँगाई, बेरोजगारी से लगातार परेशान किया जा रहा है। वे युवाओं को परेशान करते रहते हैं और आमजन को मानसिक और आर्थिक रूप से शोषण किया जा रहा है। उन्होंने आगे जोर देकर कहा कि सरकारी खजाने का दोहन करने का प्रयास किया जा रहा है। दिल्ली सरकार द्वारा शिक्षकों को नियमित नहीं किया जा रहा है। दिल्ली में कोई रोजगार कंपनियों के माध्यम से नहीं आया है। सरकारी नौकरी के रिक्त पद रिक्त पड़े हैं। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार का यही हाल है। राष्ट्रीय संगठन महासचिव एवं राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता विनोद त्यागी ने कहा, उत्तर प्रदेश की जनता बौखला गई है। सरकारी नौकरी के रिक्त पदों पर भर्ती नहीं हो रही है। हर परीक्षा का पेपर लीक हो रहा है। महिलाओं पर अत्याचार बंद नहीं हो रहे हैं। किसानों का गन्ना बकाया है, आज तक भुगतान नहीं किया गया। बेरोजगार युवा सड़कों पर है, किसान सड़कों पर है, गरीब भाई बहनों के पास रोजगार नहीं है, आम लोग महँगाई से परेशान है, कानून व्यवस्था कमजोर है, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग हो रहा है।
लड़ेंगी। अभी हम लोग उत्तर प्रदेश लड़ने जा रहे हैं और दिल्ली में MCD लड़ने जा रहे हैं, और अगर हमारा सब ठीक ठाक रहा तो हम उत्तराखंड के विषय में भी सोचेंगे, लेकिन फिलहाल फोकस हमारा दिल्ली की MCD और उत्तर प्रदेश के इलेक्शन है। मकसद हमारा यह है कि जिस तरीके का हम लोग लेकर के आए थे, केजरीवाल सरकार को जिस तरीके से हम लोग लेकर के आए थे, वो सरकार अपने मुद्दों पर खरी नहीं उतर रही है। आज हमारे बीच में सैनिक का वीर परिवार हमारे बीच में खड़ा हुआ है, यह मुद्दा लेकर के आए थे जब तक आप लोगों ने एक बाइट मांग ली कि आज केजरीवाल सरकार अपने राजस्व अधिकारियों के साथ मिलकर पूर्व सैनिक की विधवाओं की जमीन पे कब्जा किया जा रहा है, उनको बेचने का काम किया जा रहा है, बिल्डरों को एलोटेड, एलोटेड जमीनों को।
ये किसान एलोटेड जमीन है ये, सरकार ने सम्मान निधि।
ये, ये आप लोगों की डोमेन में आना चाहिए था। जब तक आप लोग आगे थे, पीड़ित परिवार है, आप दो शब्द अगर सुनना चाहें तो आप सुनिए और फिर आप लोग सोचिए कि किस तरीके से सरकार चल रही है।